कक्षा दसवीं के अध्याय आठ, प्रश्नावली आठ दशमलव एक के प्रश्न क्रमांक दो के अनुसार आकृति में टेन पी ऋण कॉट आर का मान ज्ञात करना है, जबकि यहाँ पर पी क्यू आर एक समकोण त्रिभुज हमें ज्ञात है जिसमें पी क्यू बराबर बारह सेंटीमीटर तथा पी आर बराबर तेरह सेंटीमीटर है। यहाँ हमें क्यू आर का मान ज्ञात करना होगा। यदि हम कोण आर इसे लेते हैं तब इस स्थिति में हम इसे आधार और इसे लंब लेकर चलेंगे और ये हमारा कर्ण होगा। समकोण त्रिभुज पी क्यू आर में पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग धन आधार का वर्ग। यहाँ पे जैसा कि हम बता रहे हैं कि ये हमारा लंब है और आधार हमें ज्ञात करना है और यहाँ पे कर्ण ज्ञात है, तो कर्ण का मान हम यहाँ तेरह रख देते हैं, तेरह की घात दो होगा, लंब का मान बारह है, बारह की घात दो होगा, धन आधार हमें ज्ञात करना है तो आधार की घात दो हमें ज्ञात करना है। इसे हम सरल कर लें तो तेरह की घात दो का मान होता है एक सौ उनहत्तर और बारह की घात दो अर्थात बारह गुणित बारह एक सौ चवालीस होता है, इसे हम लिखेंगे एक सौ चवालीस धन आधार की घात दो। अब यहाँ पे आधार का मान ज्ञात करना है तो हम पक्षांतर करेंगे एक सौ चवालीस का एक सौ उनहत्तर की तरफ, तो यहाँ आधार की घात दो बराबर होगा एक सौ उनहत्तर ऋण एक सौ चवालीस, घटाने पर हमें प्राप्त होगा पच्चीस। अब चूंकि ये आधार की घात दो का मान है तो हम यहाँ से आधार का मान ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ से हम आधार निकालेंगे तो यहाँ वर्गमूल लेने पर पच्चीस का वर्गमूल ज्ञात करना होगा। पच्चीस का वर्गमूल हम जानते हैं कि पाँच होता है, तो पाँच सेंटीमीटर हमारा आधार ज्ञात हो जाएगा। अब हमें सभी चीज़ें ज्ञात हो चुकी हैं। यहाँ पे जैसा कि आकृति में हम देख रहे हैं कि ये हमारा लंब है, ये आधार है, तो आधार यहाँ पे पाँच है जबकि कोण आर है उस स्थिति में और कर्ण हमारा तेरह है। तो हम सबसे पहले यहाँ पे ज्ञात करेंगे टेन पी। यदि हम इस कोण को लेकर चलते हैं तो ये हमारा आधार हो जाएगा और ये लंब हो जाएगा, तो टेन पी लंब बटे आधार हम ज्ञात कर लेते हैं। यहाँ पर टेन पी बराबर लंब बटे आधार, लंब का मान हम देख रहे हैं यहाँ पर पाँच है और आधार हमारा बारह है। इसी प्रकार से हम कॉट आर का मान ज्ञात करेंगे तो कॉट आर का मान होगा आधार बटे लंब। तो हम जैसा कि देख रहे हैं यहाँ पे आधार हमारे पास इस स्थिति में पाँच है और लंब हमारे पास बारह है, जबकि आर कोण है इस स्थिति में। अब चूंकि हमें मान ज्ञात करना है टेन पी ऋण कॉट आर का, तो यहाँ पे हम मान रखेंगे टेन पी और कॉट आर का, तो पाँच बटे बारह और ऋण पाँच बटे बारह। आप चाहें तो इसको डायरेक्ट कैंसिल कर सकते हैं या एलसीएम लेकर भी इसे कैंसिल कर सकते हैं। तो हम इसे डायरेक्ट कैंसिल कर लें तो डायरेक्ट कैंसिल करने पर ये दोनों धनात्मक और ऋणात्मक मान कैंसिल हो जाते हैं और यहाँ पे जो हमें मान प्राप्त होगा यह शून्य के बराबर होगा। तो टेन पी ऋण कॉट आर का मान शून्य प्राप्त होता है।